नमश्कार दोस्तों! हमारी चैनल में आप सभी का स्वागत हैं। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं C.V के बारे में कि CV लिखते कैसे हैं, CV का क्या importance होता है, कितने तरीकें कि CV होते हैं два एज जाändern से सीवी होता क्या है तो सबसे पहले में आप लोगों को बता देती हूं कि सीवी यह होता है यह हम जब भी जो प्त्रा करते हैं रोच new sa ऐसे सीवी का फुल फर्म होता है क्यूरिकुलंब वटाय ठिक Corona किूरिकूलंब प्रीच के तो CV जो है वो दो तरीके के होते हैं एक American CV होता है और दूसरा British CV होता है हम यहाँ पर इंडिया में British English फॉलो करते हैं और British CV भी लिखते हैं फॉलो करते हैं ठीक है तो आज में आप लोगों को बताऊंगे कि British स्टाइल में CV किस तरीके से लिखते हैं अगर आप सपोज जा रहे हो इंग्लैंड जॉब के लिए या अब इंडिया में ही किसी जॉब को हायर करना चाहते हो जॉब आना चाहते हो तो अब किस तरीके से cv लिखेंगे यह हम आपको बता दे रहे हैं अगर आप इस तरीके से cv लिखेंगे तो आपका cv बहुत ही attractive बनेगा और आपको jobs guaranteed मिलेंगे तो चलिए जल्दी से जान लेते हैं कि cv हम लिखते कैसे हैं देखिए यह इसका format है सबसे पहले हम यहाँ पर नाम लिखते हैं नाम मैंने आप लोगों को बताया है जबी आप नाम लिखेंगे आप अपना पूरा नाम लिखेंगे फुल नीम लिखेंगे जिसे कि हमारा जो नाम है वह है प्रीती श्रिवास्तव तो हमने यहाँ लिखा है हमारा अपना पूरा नाम प्रीती श्रिवास्तव उसके बाद हम अपना यहाँ पर अड्रेस मंटेन करेंगे हमारा जो अड्रेस है वो है XYZ पटना उसके बाद हम अपना पिन कोड दे देंगे कि हमारा जो पिन कोड है वो कितना है उसके बाद हम यहाँ पर अपना हम number यहां पर लिखेंगे ठीक है उसके बाद आपको यहां पर date of birth अपना लिखना होगा आपका जो भी date of birth है वो आप बिल्कुल इस तरीके से format में डालोगे आप लिखोगे 14th of October 1984 मेरा जो date of birth है वो मैंने लिखा है 14th of October 1984 आपका जो भी date of birth होगा वो आप बिल्कुल इसी तरीके से लिखोगे उसके बाद हम यहां पर लिखेंगे अपना marital status अब यह marital status क्या होता है तो marital status is something कि आपकी शादी हो चुकी है या नहीं आप unmarried हो आप डिवोस्ट हो यह सारे जो detail होता है उसे marital status कहते हैं तो मेरी शादी अभी नहीं हुई है मैं अभी single हूँ तो मैंने आप लिखा है single उसके बाद आपको यहां पर अपना education qualifications लिखना होता है कि आप अभी तक कितनी ज़्यादा पढ़े लिखे हो तो 2007 से लेकर के 2011 तक मैंने Delhi University से BE in computer science किया है and engineering किया है जिसमें हमें first class ranking मिली है तो अपना जो education qualification है वो आप यहां पर लिखेंगे और कौन से year से कौन से year तक आपने किया है वो भी आप यहां पर लिखेंगे ठीक है तो जैसे कि 2007 से 11 तक हमने यहां पर डेली यूनिवरसिटी में computer science and engineering करा था जिसमें हमें first class marks आया था ranking मिला था and then 2005 से 7 में हमने senior secondary exam crack किया था XYZ public school से physics में हमें distinction मिला था biology में भी हमें distinction मिला था chemistry में हमें distinction मिला था and mathematics में हमें distinction मिला था जो भी आपके बारे में education qualification है आप यहां पर प्रॉपर तरीके से लिख दोगे उसके बाद आप यहां पर लिखोगे employed to date उसके बाद आप यहां पर लिखेंगे कि आप employed कब से कब तक कौन से company में आप काम कर चुके हो तो हमें यहां पर लिखा है 2011 से लेकर के अभी currently मैं Infosys limited electronic city बैंगलोरू में मैं काम करती हूँ तो मैं यहां पर लिखा है Infosys limited electronic city बैंगलोरू उसके बाद हमने अपना आप इंटरेस्ट लिखा है इंटरेस्ट हमें स्विमिंग में है क्रिकेट में है भारत नाठीयाम डांस भुझी बहुत पसंद है और पॉप मुझीक बहुत पसंद है तो जो भी आपकी इंटरेस्ट है होबीज है वो अपलब से लास्ट में लिखो गया तो दोस्तों बिल्कुल प्रॉपर तरीके से सीवी हम इस तरीके से लिखते हैं और आज के इस वीडियो में इसे के साथ जहिन बने मात्रों नमस्कार